हेलो दोस्तों, मैं विजय, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको Ahuja mini dj setup के बारे में बताऊंगा, जो कि बहुत ही बेस्ट रहेगा, जो कि इसमें सारे प्रोडक्ट आहूजा का ही होगा। तो चलिए दोस्तों, आप लोग वीडियो पे बने रहिए। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन दबाइए, ताकि आपको यूट्यूब से ऐसे रिलेटेड वीडियो मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, हम चलते हैं वीडियो की ओर। तो आज हम वीडियो के अंदर प्राइस के भी बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं। हेलो गाइस, आज हम आपको Ahuja mini setup के बारे में बताएंगे, जो कि Ahuja high voltage PA power amplifier है। अगर हम इसका मॉडल नंबर का बात करें तो SPA 1000 है। और इसके पावर आउटपुट के बारे में हम बात करें तो 1000 वाट आर एम एक्स हमको मिलता है। साथ ही कंपनी की ओर से हमें इस पर 1350 वाट मैक्सिमम मिलता है। तो इस पे ज़्यादातर साउंड वाले सब 2000 से भी ज़्यादा, 2000 तक का भी लोड इस पे देते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं होता है। ये एम्पलीफायर बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस करती है। इसके अगर फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स की बात करें तो 50 से 15,000 हर्ट्ज तक हमको मिलता है। इसके अगर स्पीकर आउटपुट की बात करें तो 2 ओम्स और 4 ओम्स हमको दोनों सिलेक्शन इसमें मिलता है। अगर हम ड्राइव यूनिट की बात करें तो 70 वोल्ट से 100 वोल्ट का हमको इसमें फंक्शन मिलता है। साथ ही हम अगर नेट वेट का बात करें तो 41 के जी अप्रॉक्स हमको ये वज़न के हिसाब में देखने को मिलता है। और इस एम्पलीफायर का जो प्राइस है, जो कि 35,000 से 40,000 के बीच, जगह के अनुसार उसमें थोड़ा इधर या ज़्यादा या कम हो तो आप अपना मैनेज कीजिएगा। तो गाइज, आप लोग आहूजा एम्पलीफायर के बारे में समझ गए। हम इस सेटअप के अंदर दो टॉप लेंगे, जो कि Ahuja PA speaker system का होगा, जिसका अगर मॉडल नंबर देखें तो SPX 810 हमको मिलता है। साथ ही इसके हम इनपुट पावर की बात करें तो 700 वाट आर एम एक्स हमको मिलता है। साथ ही में इसका पिक वाट 1400 वाट से एवं मिलता है।
अगर इसके फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स की बात करें तो हमको 40 से बीस हज़ार हर्ट्ज तक देखने को मिलता है। हम आप लोगों को बताएंगे कि अगर आप टॉप मार्केट से ख़रीदते हैं तो ज़्यादातर आहूजा का ही ख़रीदें, ब्रांडेड है, अच्छा रहेगा, लाइफ टाइम काम देगा। इससे आपको कम में भी मार्केट में दूसरे कंपनी का आपको मिल जाएगा, लेकिन जितना ये ब्रांडेड ये आहूजा का परफॉर्मेंस करेगा उतना आपको ये टॉप नहीं ऐसा सजेशन देगा। तो चलिए दोस्तों, मेरा जो तो गाइस मेरा जो एडवाइस है, आप ज़्यादातर आहूजा का ही खरीदें, बहुत ही बेस्ट रहेगा, लाइफ टाइम के लिए अच्छा रहता है। अगर इस बारे में बात करें तो फोर ओम्स हमको देखने को मिलता है।
इसके हम नॉमिनल
अगर इसके साथ ही इस टॉप का नेट वेट जो कि पैंसठ के जी से ऊपर होता है, जो कि बहुत ही हैवी क्वालिटी में हमको ये टॉप देखने को मिलता है। अगर हम इस टॉप की प्राइस की बात करें तो आपको 25 से तीस हज़ार तक का मिलेगा, जो कि जगह के अनुसार अपना आप मैनेज कीजिएगा, दो चार पाँच हज़ार का इधर उधर ही होता रहता है। चलिए दोस्तों, मेरा सजेशन है कि आप यही आहूजा का ही यूज करें, बहुत ही बेस्ट रहेगा, बेटर रहेगा। तो गाइस हमने दो टॉप सात सात सौ वाट रखे हैं, जो कि पंद्रह इंची के स्पीकर रेंज में हमको हमने इस टॉप को लिए हैं। तो तो चलिए दोस्तों, हम दोनों टॉप का जो कनेक्शन करेंगे, जो कि मेरा एक टॉप है सात सौ वाट फोर ओम्स, जिसको हम पैरेलल में कनेक्ट करेंगे। तो दोनों का हम रेड रेड के साथ हम अपने एम्पलीफायर के टू ओम पे ले जाएंगे, जो कि हमको दोनों टॉप को कनेक्शन करने पर बहुत ही बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करेगा। तो चलिए दोस्तों, हम इसको टू टू ओम पे इसको कनेक्ट कर देते हैं और इसका जो दोनों टॉप का ब्लैक वायर हो गया उसको हम कॉमन पे कनेक्ट कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों तो चलिए दोस्तों हमने इसका कनेक्शन कर लिए। साथ ही अगर इतना खूबसूरत अगर हम साउंड बजाएंगे तो इसके लिए हम स्ट्रेंजर का जो कि फाइव चैनल का हम मिक्सचर लेंगे, जो कि बहुत ही बेस्ट बजता है। तो चलिए दोस्तों, अगर हम इस अगर हम इस मिक्सचर का प्राइस का बात करें तो जो कि आपको 2000 से 2500 के बीच आपको देखने को मिलेगा। साथ ही में हम इसको आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं। चलिए दोस्तों, हमने जो आज बताए हैं जो कि mini dj setup के बारे में, तो आप लोगों को कैसा लगा वो हमको कमेंट में बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, इस सेटअप के बारे में अगर हम पूरे टोटली कर लें तो आपको इस तीनों को अगर आप बाय करेंगे, ख़रीदेंगे तो आपको कम से कम 80 से पचासी हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, हम।
ये दोस्तों आप लोग हमको बताइए कि आपको ये dj setup कैसा लगा, जो कि जिसमें हम Ahuja का SPA 1000 watt Amplifier जो कि super power Amplifier लिए हैं, और मेरा जो टॉप का हो गया जो कि सात सात सौ वाट का SPX जो कि 810 Modal number है। तो चलिए दोस्तों, I hope आप सबको ये video, ये mini dj setup आपको अच्छा लगा होगा। तो चलिए दोस्तों, अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, video के अगर देख लिए हैं तो उसको लाइक कीजिए, कमेंट में हमको बताइए कि आपको ये सेटअप कैसा लगा। तो आगे की video हम फिर बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।